दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में, उस सेगमेंट में जिसका नाम है भक्तोलॉजी, अंधभक्तों की शाखा, जहां पर हम लोग जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाते हैं, इनकी खटिया खड़ी करते हैं और साथ ही इनके सुप्रीम लीडर्स के सामने बड़े सवाल रखने का काम करते हैं, इनके सुप्रीम लीडर्स को लगातार एक्सपोज करने का काम करते हैं। तो आज फिर से एक बार बात करूंगा सुप्रीम लीडर्स के बारे में, हमारे देश की सरकार के बारे में और इनके अंधभक्तों के बारे में, और फिर से एक बार इनकी हिपोक्रेसी को पूरी तरीके से एक्सपोज करके आपके सामने रखूंगा। तो सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूं किस खबर के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। खबर आपकी स्क्रीन पर है, danish siddiqui जो कि रॉयटर्स के एक सीनियर फोटो जर्नलिस्ट थे, कल एक हमले में उनकी मृत्यु हो गई। सबसे पहले खबर से ही शुरुआत करना चाहूंगा क्योंकि खबर के ऊपर जो रिएक्शंस आए, खास तौर से हमारे देश की सरकार, हमारे देश की media, so called media, godi media की तरफ से और सरकार के जो भक्त हैं उनकी तरफ से इस खबर के ऊपर जो रिएक्शंस आए उसके बारे में डेफिनेटली हमारे को इस टाइम पर चर्चा करने की जरूरत है, इन लोगों को एक्सपोज करने की जरूरत है। और इस एक्सपोज करने में आप लोग मेरा साथ देंगे, ये बात मुझे इससे पता चलेगी कि आप यहीं पर ही इस लाइक के बटन को दबाएंगे, सब्सक्राइब के बटन को दबाएंगे और बेल आइकन को भी दबाएंगे अगर आप लोग मेरा साथ देना चाहते हैं इन लोगों को एक्सपोज करने में। तो सबसे पहले बिना किसी देरी के खबर से शुरुआत करना चाहता हूं। बीबीसी की खबर आपके सामने, Danish Siddiqui Indian photo journalist killed in Afghanistan. अब बीबीसी के खबर के हिसाब से ही, जो खबर छपी थी उसके हिसाब से ही पता चलता है कि ये जो danish siddiqui हैं, जो सीनियर फोटो जर्नलिस्ट हैं, ये अफगानिस्तान के फोर्सेस के साथ ट्रैवल कर रहे थे और इनके ऊपर एक हमला हुआ, अकस्मात एक हमला हुआ, तालिबानी मिलिटेंट्स ने हमला किया और उस हमले में इनकी मृत्यु हो गई, जान चली गई। ये जो हमला था ये पाकिस्तान अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है उसकी क्रॉसिंग के पास हुआ। ठीक है, ये सारी न्यूज है, ये सारे फैक्ट्स हैं। अब आप शायद danish siddiqui को क्लियरली उनके नाम से ना जानते हो, लेकिन डेफिनेटली आप danish siddiqui को उनके काम से जरूर जानते होंगे। मैं यहां पर कुछ तस्वीरें आपको दिखाना चाहता हूं जो शायद आपको एक बार रिमाइंड करा देंगी और क्लियरली एक बार आपको समझ आ जाएगा कि आखिरकार danish siddiqui कौन शख्सियत थे, कौन से व्यक्ति थे। वैसे तो पुलित्जर प्राइज के ये विनर थे, रॉयटर्स के सीनियर फोटो जर्नलिस्ट थे, ऐसे मुकाम पर थे जहां पर पहुंचने के लिए हमारे देश के जर्नलिस्टों को शायद सात जन्म लेने पड़ जाएं, लेकिन फिर भी जो तस्वीरें इन्होंने ली हैं, danish siddiqui तो हमारे को छोड़ के चले गए, इस दुनिया से चले गए, लेकिन ये तस्वीरें लगातार हमारे साथ हमारे बीच रहेंगी और सरकार को एक्सपोज करने का काम करती रहेंगी। जरा दिखाना चाहूंगा आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर danish siddiqui की पहली तस्वीर, जेएनयू में राम भक्त गोपाल की ये तस्वीर, वो राम भक्त गोपाल जो आज की डेट में जेल के अंदर पड़ा हुआ है। कल गुड़गांव की कोर्ट ने यह आदेश दिया था कि इसको जेल से नहीं निकाला जाएगा, इसको बेल नहीं दी जाएगी। ये तस्वीर danish siddiqui ने खींची थी जेएनयू के टाइम पे, शाहीन बाग के टाइम पे। दूसरी तस्वीर आपके सामने बाढ़ की तस्वीर, और ऐसी ना जाने कितनी तस्वीर होंगी। तीसरी तस्वीर जहां पर सूखा पड़ रहा है, माइग्रेंट लेबरर्स दिख रहे हैं और सूखा पड़ा हुआ है, माइग्रेंट लेबरर्स अपना बोरा बोरिया बिस्तर उठा के ट्रैवल करने का काम कर रहे हैं। चौथी तस्वीर आप देखेंगे तो शायद आपको याद आएगा पहला लॉकडाउन, और पहले लॉकडाउन में माइग्रेंट लेबरर्स किस तरीके से सड़क पे हजारों किलोमीटर पैदल चल के गए थे। सरकार ये सब बातें, इन सब के ऊपर से आपका ध्यान डाइवर्ट करना चाहेगी, लेकिन ये तस्वीरें जो danish siddiqui ने खींची हैं वो इन बातों को कभी भी आपके जहन से मिटने नहीं देंगी। उसके बाद अगली तस्वीर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस बार कोरोना की सेकेंड वेव में किस तरीके से लाशें भरी हुई थी शमशान घाट पे, और उसके बावजूद भी देश की सरकार छुपी बैठी थी। मुझे अभी तक अच्छे से याद है कि देश के जो गृह मंत्री हैं उनके ऊपर एक वीडियो तक बनाया था हम लोगों ने, जहां पर कहा था कि गृह मंत्री देश छोड़ के भाग चुके हैं। उस टाइम की तस्वीर है जो कि danish siddiqui ने खींची थी, जहां पर लाशें कोविड की सेकेंड वेव में लगातार जल रही थी, शमशान घाट फुल पड़े थे। और ऐसी ना जाने कितनी तस्वीरें हैं जो danish siddiqui ने खींची हैं, जिन तस्वीरों के माध्यम से लगातार हमारे देश की सरकार नरेंद्र मोदी के जो फ्लॉप आइडियोलॉजीज, फ्लॉप स्कीमें हैं, फ्लॉप इनके कार्यक्रम हैं, पूरी तरीके से बार-बार एक्सपोज हुए हैं। और शायद इसीलिए आज इसीलिए शायद danish siddiqui की मृत्यु के बाद, इतने सीनियर फोटो जर्नलिस्ट की मृत्यु के बावजूद भी हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इस मैटर के ऊपर एक ट्वीट तक नहीं करा। जी आपको दिखाना चाहूंगा आपकी स्क्रीन के ऊपर, अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट ने इसके ऊपर कल ही ट्वीट कर दिया था। उसके बाद जो बाइडन ने इसके ऊपर पूरा स्टेटमेंट दिया, इसके ऊपर ट्वीट करा। उसके बाद जो यूएन के चीफ हैं उन्होंने भी इस मैटर के ऊपर ट्वीट करा, लेकिन danish siddiqui के अपने देश के प्रधानमंत्री ने उनकी मृत्यु के ऊपर ट्वीट नहीं करा। यह है इन लोगों की सच्चाई। और ट्वीट सिर्फ इसलिए नहीं करा क्योंकि danish siddiqui ने ऐसी ऐसी तस्वीरें खींची थी जो कि आने वाले कल में भी, जो कि फ्यूचर में भी नरेंद्र मोदी की सरकार को सालों साल तक लगातार उसकी सच्चाई को बयां करती रहेंगी। आगे आपको दिखाना चाहूंगा नरेंद्र मोदी आखिरकार क्यों ट्वीट करते, जब नरेंद्र मोदी के अपने फॉलोअर्स कुछ इस तरीके की बातें कर रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर रखना चाहूंगा एक ट्वीट, और इसी पैटर्न पे ना जाने कितने ट्वीट हैं जो कि नरेंद्र मोदी के फॉलोअर्स, भारतीय जनता पार्टी के अंधभक्त इस टाइम करने का काम कर रहे हैं। और danish siddiqui जिनकी मृत्यु हो गई उनको भी गालियां देने का काम कर रहे हैं, उनकी मौत का मजाक उड़ा रहे हैं। लिटरली शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को। जरा देखिए नरेंद्र मोदी के भक्त किस तरीके की बात कर रहे हैं इस टाइम पे ट्विटर के ऊपर। स्क्विनियन नाम का यह अकाउंट है जो कि लिखता है कि Liberals were praising Danish Siddiqui for capturing dead pic of Hindus during COVID. Now same liberals are crying not to share his picture because it can be insensitive. कहां से लाते हो इतनी हिपोक्रेसी? यानी कि danish siddiqui ने जो तस्वीरें खींची, जो कोरोना की सेकेंड वेव की तस्वीरें थी, जिस तरीके से लोग मर रहे थे, हाहाकार मचा हुआ था, उसकी तस्वीरें जो खींची, उसको शेयर करने की बात पर यह आदमी कह रहा है कि जब वो तस्वीरें शेयर करी जा रही थी तब तो लिबरल्स बहुत खुश हो रहे थे, लेकिन आज जब danish siddiqui की फोटो शेयर करी जा रही है, उसकी डेड बॉडी की फोटो शेयर करी जा रही है, तो लिबरल्स ये कह रहे हैं ये कितनी इंसेंसिटिव बात है। इसी तरीके से एक और ट्वीट ये करता है जहां पर ये सारी हदें पार कर देता है। Danish Siddiqui who clicked these pictures, funeral pictures, sold them and made huge money, got killed by Taliban in Afghanistan. और उसके साथ हंसने का इमोजी आदमी डालता है, हंसने का साइन ये आदमी डालता है। इस हंसने वाले इमोजी से ये बात पूरी तरीके से क्लियर हो जाती है कि ये लोग भारतीय जनता पार्टी के नरेंद्र मोदी के जो भक्त हैं वो किस मानसिक बीमारी के ग्रस्त हैं, किस नफरत की बीमारी से ग्रस्त हुए हुए हैं और क्या उनके अंदर इस टाइम पर भरा हुआ है। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और आपको दिखाना चाहूंगा कि आखिरकार अलग-अलग लोगों के अलग-अलग रिएक्शंस क्या आ रहे हैं। बीजेपी IT cell का danish siddiqui की मृत्यु के ऊपर क्या रिएक्शन है, उनकी, उनको जो हत्या कर दी गई है तो उसके ऊपर क्या रिएक्शन है, अपनी स्क्रीन पर देखिए। ओपी इंडिया जो कि बीजेपी IT cell का ही एक डिवीजन है, उनका अपना एक मीडिया पब्लिकेशन है, वो ये चीज लिखता है कि liberals refuse to call out Taliban over Danish Siddiqui's killing, make it seems as if he died due to natural causes. लेकिन आप ये बात अच्छी तरीके से जानते हो और मैंने भी वीडियो की शुरुआत में ये बात बताई बीबीसी को कोट करके कि danish siddiqui की मृत्यु कैसे हुई, उनको किस तरीके से तालिबानी मिलिटेंट्स ने मारने का काम किया। इस बात से सारे लोगों का ध्यान डाइवर्ट करना चाहती है भारतीय जनता पार्टी IT cell की मीडिया, इनकी अपनी गोदी मीडिया। लेकिन सच्चाई ये है कि हम तो इस बात को मान चुके हैं कि तालिबानी मिलिटेंट्स की वजह से danish siddiqui की मृत्यु हुई, लेकिन क्या ये गोदी मीडिया वाले, क्या बीजेपी IT cell वाले इस बात को मानेंगे कि danish siddiqui ने जो तस्वीरें खींची वो तस्वीरें नरेंद्र मोदी सरकार के मुंह पर एक तमाचा है, नरेंद्र मोदी सरकार की असलियत को बयां करने वाली तस्वीरें। क्या इस बात को ये गोदी मीडिया और बीजेपी IT cell मानने का काम करेगी? है इनमें इतनी हिम्मत? अब इतनी सारी हिपोक्रेसी के बाद आपको आगे लेके चलना चाहता हूं और दिखाना चाहता हूं हमारे देश की गोदी मीडिया की हिपोक्रेसी। जी हां, ये लोग हिपोक्रेसी में सबसे आगे रहते हैं और यहां पर भी इन लोगों ने हमारी एक्सपेक्टेशंस को फेल करने का काम नहीं करा। जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर एबीपी न्यूज, Rubika liyaquat का शो मास्टर स्ट्रोक, कल रात का शो, जिसमें कि ये सवाल पूछा गया और इसको हेडलाइन बनाया गया कि अफगानिस्तान में पत्रकारिता कितनी मुश्किल है, क्वेश्चन मार्क। आज अफगानिस्तान पे पत्रकारिता के ऊपर सवाल पूछ रहे हैं Rubika liyaquat, जो कि अपने देश में एक ऐसी पत्रकार हैं जिनके पास एक रीढ़ की हड्डी भी नहीं है। उनको मैं कुछ फैक्ट्स और फिगर्स दिखाना चाहता हूं और आपको भी यहां पर इस वीडियो के माध्यम से दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार जो Rubika liyaquat अफगानिस्तान के बारे में इतनी ज्यादा चिंतित हैं, क्या उनको हमारे देश के पत्रकारों की, सच्ची पत्रकारों की कभी चिंता हुई है? जरा देखिए अपनी स्क्रीन पर कुछ सच, कुछ फैक्ट्स। सबसे पहले the news minute का आर्टिकल, जहां पर 2021 का 6 जनवरी का आर्टिकल है, 67 journalists arrested, detained, questioned in India in 2020 for their work. यानी कि 2020 में 67 जर्नलिस्ट को डिटेन किया गया, अरेस्ट किया गया और क्वेश्चन किया गया उनके अपने काम करने की वजह से, जो वो काम कर रहे थे, जो सच सामने लेकर आ रहे थे उसकी वजह से। क्या रूबिका लियाकत ने कभी इसके ऊपर एक शो बनाया? इतनी औकात नहीं है उनकी। इसी के साथ आपको न्यूज लॉन्ड्री का एक और आर्टिकल दिखाना चाहूंगा। 21 journalists murdered in 2020 in retaliation for their work, committee to protect journalist की ये रिपोर्ट आई थी 22 दिसंबर 2020 की न्यूज है आपके सामने आपकी स्क्रीन्स के ऊपर। यानी कि 21 जर्नलिस्ट का मर्डर किया गया, उनको मारा गया है हमारे देश के अंदर। लेकिन क्या रूबिका लियाकत और उनके जो कोलीग्स हैं गोदी मीडिया के, क्या कभी उन्होंने सवाल पूछा? इन लोगों को अफगानिस्तान की इतनी चिंता है, पाकिस्तान की इतनी चिंता है, लेकिन अफसोस इन लोगों को अपने देश की चिंता नहीं है, हमारे देश यानी कि भारत की चिंता नहीं है, उसके पत्रकारों की चिंता नहीं है। इसके अलावा भी आपको बता देना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी और इनकी टोली के जितने भी लोग हैं, ये danish siddiqui की मृत्यु के ऊपर जश्न मनाते हुए नजर आ रहे थे। इन्होंने टॉन्टबाजी करी, इन्होंने टिप्पणियां पास करी, इन्होंने हर वो उल्टा सीधा काम किया जो किसी भी पत्रकार की मृत्यु के ऊपर डेफिनेटली नहीं होना चाहिए। मुझे भी, भी अच्छे तरीके से याद है जब रोहित सरदाना की मृत्यु हुई थी तो मैंने एक वीडियो बनाया था और बहुत दुख के साथ एक वीडियो बनाया था, आपके सामने अपनी बात, अपनी ओपिनियन रखी थी। लेकिन इन लोगों में इतनी सी भी ह्यूमैनिटी नहीं है कि अगर एक पत्रकार की मृत्यु होती है तो उसके ऊपर कम से कम एक बार, एटलीस्ट एक बार शोक करने का काम करें। इसी के अलावा बहुत सारे अंधभक्त ऐसे भी थे जो danish siddiqui की मृत्यु को रोहित सरदाना की मृत्यु से कंपेयर करने का काम कर रहे थे। खैर, मैं डिटेल्स में नहीं जाना चाहूंगा, रोहित सरदाना की मृत्यु की डिटेल्स में, रोहित सरदाना की डिटेल्स में नहीं जाना चाहूंगा, लेकिन यह बात आप लोग भी अच्छे तरीके से जानते हैं कि रोहित सरदाना एक जर्नलिस्ट थे जो कि कुछ सच बताते थे और कुछ झूठ भी बताते थे, लेकिन danish siddiqui एक ऐसे जर्नलिस्ट थे, फोटो जर्नलिस्ट थे, जो सिर्फ सच की तस्वीरें निकालकर आपके और हमारे सामने रखते थे। इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करना चाहूंगा और चाहूंगा कि आप इस वीडियो को आगे लोगों से शेयर करने का काम करें, लोगों से साझा करने का काम करें और उनको ये बताएं कि आखिरकार danish siddiqui की मृत्यु के ऊपर हमारे देश में कुछ ऐसे भी घटिया और घिनौने लोग हैं जो जश्न मनाने का और खुशियां मनाने का काम कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके आकाओं को एक्सपोज किया था danish siddiqui ने। और आने वाले कई सालों तक danish siddiqui की तस्वीरें उनके आकाओं को एक्सपोज करने का काम करती रहेंगी। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।